अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। आगे क्या होने वाला है सीरीज में आज के एपिसोड में देखिए भगवान श्री जगन्नाथ द्वारा किया गया वह चमत्कार जिसने अमेरिका के सबसे शक्तिशाली व्यक्ति का जीवन बचा लिया। कहने को तो ये एक साधारण घटना भी हो सकती थी, लेकिन जिस शक्ति ने इस शक्तिशाली व्यक्ति को बचाया है वह घटना जुड़ी है अमेरिका में होने वाली उस जगन्नाथ रथ यात्रा की, जो कि 1970 के दशक में आयोजित की जा रही थी। ये भी एक संयोग ही देखिए कि इस समय भी रथ यात्रा चल रही है और तब रथ यात्रा का आयोजन किया जाना था, लेकिन तब अमेरिका में इतने बड़े रथ निर्माण के लिए कोई स्थान देने को तैयार नहीं था। चलिए अब बात करते हैं अमेरिकी राष्ट्रपति पद की दौड़ में सबसे आगे चल रहे उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप की, जिन पर पेंसिल्वेनिया में एक चुनावी रैली के दौरान एक बंदूकधारी व्यक्ति ने हमला किया जिसमें वो घायल हो गए। हमलावर का लक्ष्य एक बार में ही ट्रंप के जीवन को समाप्त करना था, क्योंकि उसने एक नहीं कई राउंड फायर किए ताकि ट्रंप हर हाल में मारे जाएं, लेकिन बचाने वाला तो कोई और ही था। इस हमले के दौरान ट्रंप के कान के पास से गोली छूकर निकल गई। ट्रंप इस हमले में बाल बाल बच गए। अब ट्रंप को मिले इस जीवन दान को लेकर आधी सदी पूर्व आयोजित हुई उस रथ यात्रा को याद किया जा रहा है जिसमें ट्रंप ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। इस्कॉन कोलकाता के उपाध्यक्ष राधा रमन दास ने ट्रंप के बाल बाल बचने के पीछे श्री जगन्नाथ की कृपा को ही बताया है। दास के अनुसार जुलाई 1976 में डोनाल्ड ट्रंप ने इस्कॉन के उन भक्तों की सहायता की थी जो रथ निर्माण के लिए बड़ा स्थान खोज रहे थे। तब उन्होंने अपना ट्रेन यार्ड निःशुल्क उपलब्ध कराया था। दास का कहना है कि आज रथ यात्रा उत्सव के दौरान भगवान जगन्नाथ ने भी ट्रंप के द्वारा किए गए उस उपकार का एक तरह से बदला चुका दिया और उनकी जान को बचा करके उन्होंने उस उपकार का बदला चुका दिया जो उन्होंने उस समय किया था। तब ट्रंप ने अपना ट्रेन यार्ड निःशुल्क उपलब्ध कराया था। दास का कहना है कि आज रथ यात्रा उत्सव के दौरान भगवान जगन्नाथ ने भी इसी उपकार को चुकाने के लिए ट्रंप के जीवन को बचा दिया। तब उस समय उभरते रियल एस्टेट के सम्राट कहे जाने वाले ट्रंप की सहायता से 1976 में न्यूयॉर्क के पांचवें एवेन्यू पर भगवान जगन्नाथ की पहली रथ यात्रा संभव हो पाई थी। तब न्यूयॉर्क में फिफ्थ एवेन्यू के पास रथ निर्माण के लिए एक विशाल स्थान को खोजना एक बड़ी चुनौती थी। इस्कॉन भक्तों ने तब कई अधिकारियों और अमेरिकी प्रशासन से मदद की गुहार लगाई थी, लेकिन सब ने असमर्थता व्यक्त कर दी थी। तब इस्कॉन के भक्त जो न्यूयॉर्क में एक भव्य रथ यात्रा के साथ संगठन के 10वें उत्सव को बड़े उत्साह से मनाने की योजना बना रहे थे, लेकिन स्थान ना मिलने के कारण रथ का निर्माण कैसे हो, ये एक बड़ा प्रश्न था। तब इस्कॉन के भक्तों को पता चला कि डोनाल्ड ट्रंप ने पुराने रेलवे यार्ड को खरीद लिया है।
भक्तों के मन में ट्रंप को लेकर एक आशा जगी कि वो ये स्थान उन्हें रथ निर्माण के लिए दे दें। इसी उद्देश्य से जब कृष्ण भक्त महाप्रसाद की टोकरी और एक प्रेजेंटेशन पैकेज लेकर ट्रंप के ऑफिस गए, उस समय ट्रंप की आयु 30 वर्ष के आसपास थी और वो काफ़ी युवा थे। तब ट्रंप के सचिव ने महाप्रसाद की टोकरी तो ले ली, लेकिन साथ ही साथ ये भी चेतावनी दे दी कि इस कार्य के लिए वो सहमत नहीं होंगे। इसके पश्चात तीन दिन बाद ट्रंप के सचिव ने भक्तों को फोन करके कहा कि मुझे नहीं पता क्या हुआ है, लेकिन उन्होंने आपका पत्र पढ़ा, आपके द्वारा छोड़ा गया महाप्रसाद भी ग्रहण किया और तुरंत कहा क्यों नहीं। और इस तरह से ट्रंप ने श्री जगन्नाथ रथ यात्रा के निर्माण के लिए जो स्थान उस समय उपलब्ध कराया था, उसका ऋण भगवान 2024 में चुका चुके हैं। अब हर स्थान पर यही चर्चा हो रही है कि श्री जगन्नाथ रथ यात्रा के दौरान ही ट्रंप को एक नया जीवन दान मिला है और ये उसी कारण हुआ है जिसमें ट्रंप ने रथ यात्रा निकालने में कृष्ण भक्तों की सहायता की थी। भविष्य मालिका में लिखा है कि श्री जगन्नाथ के भक्त सारे संसार भर में फैले हुए हैं। अब ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि क्या पता ट्रंप भी जगन्नाथ के गुप्त भक्तों में से एक हों और लीला के लिए उन्हें भगवान ने ईसाई धर्म में पैदा किया हो। ये भी एक संयोग कहा जाएगा कि जिस रथ यात्रा के लिए उन्होंने 1976 में स्थान उपलब्ध कराया था, उसी रथ यात्रा के दौरान ही ट्रंप को एक नया जीवन दान मिला है। यदि संयोगों को मिलाकर देखें तो ये किसी चमत्कार से कम नहीं है, लेकिन इस तथ्य से इतना तो सिद्ध हो ही रहा है कि श्री जगन्नाथ जी कलयुग के ईश्वर हैं और उनकी इच्छा के बिना एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। लेकिन इधर ट्रंप के साथ हुई इस गोलीबारी की घटना को लेकर अमेरिका के एक ज्योतिषी का वीडियो भी वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने 2024 में ही ट्रंप पर होने वाले इस हमले का पूरा ब्यौरा अपनी भविष्यवाणी के माध्यम से प्रस्तुत कर दिया था। बिग्स नाम के इस भविष्यवेत्ता का कहना है कि ईश्वर ने उन्हें बताया कि आगे क्या होने वाला है। बिग्स कहते हैं कि उन्होंने देखा कि अमेरिका में घृणा की आग हर तरफ फैली है और ट्रंप एक बार फिर उठ खड़े होते हैं। उनका कहना है कि उन्होंने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप पर जानलेवा हमला होता है, गोली उनके कान को फाड़ती हुई निकल जाती है, ये सिर के काफी करीब से निकलती है। उन्होंने देखा कि वह घुटनों के बल बैठ गए हैं और ईश्वर से प्रार्थना आरंभ कर दी है। तो इस तरह की सटीक भविष्यवाणी करने के लिए अब संसार भर की मीडिया बिग्स की ज्योतिष क्षमता का लोहा मानने लगी है। हम बिग्स की द्वारा की गई भविष्यवाणियों को एक अलग एपिसोड में प्रस्तुत करेंगे, जिसमें उन्होंने आगे आने वाली घटनाओं के बारे में बताया है। बिग्स का ये भी कहना है कि अमेरिका में तो अभी ये आरंभ हुआ है, अंत तो इससे भी अधिक भयानक होने वाला है, क्योंकि 2024 में अमेरिका में अब तक की सबसे भयानक मंदिर का दौर आने वाला है।
इससे पहले कई भविष्यवेत्ताओं ने कहा था कि अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के दौरान अमेरिका में गृह युद्ध की भी आशंका है और ट्रंप पर हुए इस हमले से इस आशंका को सत्य सिद्ध करना भी आरंभ कर दिया है। वैसे पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर हुए हमले को लेकर अमेरिकी जांच एजेंसी एफबीआई का बयान भी आ गया है। एफबीआई ने कहा है कि ऐसा लगता है कि ट्रंप पर गोली चलाने वाले युवक ने अकेले ही ये सारा षड्यंत्र रचा है। इस बंदूकधारी की पहचान थॉमस मैथ्यू क्रुक्स के रूप में की गई है, जिसकी आयु मात्र 20 वर्ष है। आपको बताते चलें कि ट्रंप को शनिवार को पेंसिल्वेनिया में एक रैली के दौरान उनके दाहिने कान के ऊपरी हिस्से में एक गोली लगी थी। एफबीआई निदेशक क्रिस्टोफर व्रे ने कहा कि हमलावर बेशक मारा गया, लेकिन जांच चल रही है। एफबीआई के अनुसार हमलावर ने पाँच दशमलव पाँच छः एम एम की एआर शैली की राइफल का प्रयोग किया। क्रुक्स ने दो माह पूर्व ही एलेगनी काउंटी के कम्युनिटी कॉलेज से स्नातक किया और इंजीनियरिंग साइंस में एसोसिएट की डिग्री प्राप्त की थी। अब इस हमले के पीछे उसका क्या लक्ष्य था, ये बात तो जांच के सामने ही पता चलेगी। तो दर्शकों, आज आगे क्या होने वाला है एपिसोड में बस इतना ही। हमने आपको बताया कि कैसे भगवान श्री जगन्नाथ की जो महिमा है वो अब धीरे-धीरे संसार भर में फैलती चली जा रही है और ट्रंप पर हुए हमले के बाद जो उनका योगदान रथ यात्रा के लिए किया गया था उसकी चर्चा अब संसार भर की मीडिया में हो रही है। इसका तो अर्थ यही है कि भविष्य मालिका में जैसा लिखा गया है कि जब भगवान के आने का समय निकट होगा तब उनकी महिमा जो है सारे संसार भर में फैलने लगेगी और यही अब इस समय जो घटनाएं हो रही हैं उसको देख करके भी ऐसा ही लग रहा है। तो आज के एपिसोड में इतना ही। कल मिलते हैं आगे क्या होने वाला है कि एक नए एपिसोड के साथ। यदि आपके पास भी इस तरह की कोई जानकारी है जो आप चाहते हैं कि हम इस सीरीज़ में उसे प्रस्तुत करें तो इसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर हमें वो सारी जानकारी भेज सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।